सत्ष्री अकाल कसान सातियो मैं यहां डॉक्टर कुल्दीप सेंग शेरगल मरखाई दोस्तो होन जो कसान वी रहां दा क्वेस्चन आ रहे हैं ओ ए हेगा है के बूर चाड़न तो बाद देवेचे पानी केस त्रीके देना खेद देवेचे लगोना है ओस वीडियो नो मैं कवर करां उस तो पहला एपार्ट देखना जुरूरी है के बूर चाड़न तो बाद देवेचे ओना केड़ी केड़ी स्टेज देवेचे लंग दा है इस तो पहला मैक चो ना पाग एकवंजा अपलोड किता सिगा जीदेवेचे एक यासी है के जैस देन पहली मुंजर निकलनी शुरू हुन दी है ओस देन तो लेके बूर चाड़न तक पांज सेंटीमीटर पानी पर की रखना है कोई कसानवीर ऐस पानी नू बहुत जादा पानी कहरे है इसी उन्दन में कलियर कर देना चोना है पांज सेंटीमीटर दा मतलब हुनदा दो एंच पानी जेड़ा के बहुत थोड़ा हुनदा है दूसरी गल के जेड़े कसानवीर सच मुच khero कर दे है khero इन पानी लोंदे है उखौद ऐस चीजेथों आपके जिशे जिमें हे ही बूर चड़ दा तांं चो ना आपना सत्य मी स्टेज दे वेंच चला यंदय को सत्मी स्टेज मतलवुके जेड़े मिल्क ग्रेइण स्टेज मिल्क ग्रेइण स्टेज जड़े कौहाऊँ दी हुंदी है ऐस स्टेज दे वेच चोने दे दानेयां दे वेच फेटिलाइजेशन तो बाच जेड़ी कहाँ पर कुंजाच गल करके आई सीगे किस तरह बूर पेंदा की कुछ होंदा है ता ओ दे वेच दाना दे वेच दोद परना शुरू हो जन्दा है जिड़ा के बिलको लीकवड होंदा है ऐस स्टेज दे वेच जेकर तुसी दाने नू अपनियां उंगला दे वेच लेके ते नपोंगे ता पतला जा चिटा जा दोद बार नू होंदा है मुंजर हरी देश दी है जिमें जिमें दोद दा परना शुरू होंदा है ओमें ओमें जेड़ा है गा मुंजर थले नू चुकनी शुरू हो जन्दी है ते ऐस स्टेज दे उपर जेड़े हेट ले पासे पत्ते सीगेट ए मोट दे नाल ओ और होर सुकने शुरू हो जन्दे है ओन्ना दा रांग बदलना शुरू है यंदा पराली वर्गियों को बनने शुरू हो जन्दे है ते मौक तोर जेड़ा हेगा उपर ले पासे जेड़े दो जा तेन पत्ते हेगेगा ओ पूरे त्रीके नाल हरे रिंदे है ऐस टाइम ते होंदा की है के जेड़ा भूटे ने होंदा के पोजन बनाया सीगा ओ करम्स ते शीत दे वेच कठा किता हुया है ओ तो जेड़ा कार्बो हाइडरेट ते शूगर सहेगा है और स्टार्च दे रूप दे वेच बदलके दाने दे वेच पर निया शुरू होंदी है ते दाने आले पासे नहीं कम चल जन्दा है परांतु एक क्वेस्चन दा मिन्नों मैं इस्थे होर आंसर देना चावाँगा कोजी कसान वीरा ने पिछली वीडियो दे उपर एक कमेंट किता सी है कि जेकर पानी पर न जरूरी है तर पिछले साल चाड क्यों कट यह ता इस्थे उस दा जवाब होंदा है कि तुसी है साब साब पढ़ रहे हैं इस थे कि light intensity is very important during this interval since 60% or more of the carbohydrate used and grain filling are photosynthesed during this time interval मतलु के इस time ते 40% खुराकता हों दी है जड़ी बूटे ने प्रानी स्टोर करके रखी होई है प्रांतु 60% खुराक जड़ी है गी है उपर ले तन पते दे मुंजर ओहो सूरेज तो रोशनी लेके हुने ही बनों दी है तो जड़ा होना ऐस time ते कार्भुहाइडर बनेगा और सिद्धा दाने देवेच पर आ जाएगा जेकर ऐस time ते sunshine नहीं होएगी ता ये जो 60% खुराकोच पहनी है ता ये दी मात्रा कटेगी जड़ी के ठोड़े चाड़नू काफी हाथ तक पिछले साल ऐस ने कटाया है ते एस तो अग्गे जड़ियां व्रैटियां दे दाने लंबे हुंदे है ओ मुंजर निकल तो बाज पैंती देंदे वेच मेडियम ग्रेंड साइज आ लियां पंताली देंदे वेच ते बिलकोच शोट ये दाने आ लियां जिनू गट्टा चोना के नहीं ओ लगपक पंज का देंदे वेच अपना पक जंदियां इस टाइम ते एक चीज और त्यां रखना लिया है ये तिन्नों स्टेज दे वेच चलदा हैगा के जड़ा ग्रेंड वेट दाने दा वजन बनना हैगा ओटा डे जड़ा हैगा एस समय टेंपरेचर किना चाल रहा और ये ते डिपें स्टेज आठ ये शोटिया हो जानी आए ते जोरो शोटिया हो जानी आए ते ओस समय ग्रेंड वेट काट बनेगा संशन जरूरी है लेकिन टेंपरेचर कंट्रल चाइदा है ते जे कर टेंपरेचर ठीक है ता ओस टाइम ते जड़ा हैगा जहां काट होन ते अजड़ा लिए डाउन चाहिए था इनों इत्थ हे क्लिर होगा सब्तों पहली मिल्क स्टेज क्लिर होगी । मिल्क ग्रेन स्टेज तो बात देता स्टेज ओंधी एस डफ स्टेज जड़ी के चोने दी अठ्मी स्टेज है डफ ग्रेंड स्टेज दे वेचे जेड़ा दोद्धा हुंदा है सब तो पहला हो एंटर करदा सौफ्ट डफ स्टेज दे वेचे तो उस तो बाच हार्ड डफ स्टेज दे वेचे सौफ्ट डफ स्टेज दे वच की होंदा है कि जेड़ा दोदा पर्या होया है वो गाड़ा होना शुरू होंदा है ते गाड़ा होके ते थोड़ा जा सक्त होंदा लेकिन फेर भी ओखो नर्म होंदा है ते ऐएस समय ते जड़ा हेगा उपर ले पत्यानु शाड़के बाकि सारे पत्ये जड़ा हेगा पीले रन्ग दे वेच होने शुरू होन्दी है ते हेट ले कोई तिलर जड़ा हेगी है उद शुकने शुरू होन्दी है इस तो बाथ छे hard-dough stage दे वेच चला यांदा हार्ड अफ स्टेज दे वेच दाना जिड़ा हैगा काफी हार्ड हो जन्दा दाने दे वेच मुवाश्चर बाई परसंट ता खुंदी है दाने दा रंग दाने दा रंग जिड़ा हैगा और सनेरा हो जन्दा येलो हो जन्दा ते येस तो नाली जिड़ा हैगा जेड़े पत्ते है गया है जेड़े अपने लास्ट आले पत्ते है गया है ओना दे जेड़े टेप है गया है उपर ले पास्यों सुकने शुरू हो जान्दे है ते हेड़े पास्यों जेड़े हैगा काफी सारे पत्ते सुक जान्दे है एह स्टेज ते 22% नमी हों दी है दाने दे वेच ते जड़ा मुंजर है गी है ओ येलो होनी शुरू हो जन्दी है ते जड़े खीर ले दो पते सी गे ओना दे टेप भी जड़े है ओ एक नारेया तो सुकने शुरू हो जन्दी है ता अखीरली स्टेज स्टेज 9 मिचियोर ग्रेन स्टेज दे वच प्लांट जड़ा है एंटर कर ज़नदा है तो ऐसमें दाना पूरा पक चुका हुंदा है पूरा हार्ड हुंदा है ते उपरले पते जड़े है गई है वो पूरे पूरे सुकने शुरू हो ज़नदे है परांतु कई वरेटियां जो सोने रंगी हो जगनदी है ता ऐस स्टेज ते चोना जड़ा है गई है पकन वड़न दे ली त्यार हुंदा है ते मुवाश्चर परसेंटे दा कोई ज़्यादा फरक नहीं पेंदा मुवाश्चर वी तो बाई परसेंट ता कोनदी है परांतु होना सिंआ अपने जड़ा है है soft dub stage hard dub stage hard dub stage दे बैचे पत्ते आंदा रंग बदलना शुरू हो जानदा ते नाली हेठले पासों जड़े टिलर है गया ते पत्ते जड़े हैं काफी मात्रास हो के आंदे है पामी के एरी शुरू बात milk stage तो ही हो चुकी है ते उस तो अगे maturity हो दिया maturity दे वेले जड़े खीर ले पत्ते होंदे है ओ भी उपर ले पासों सुकने शुरू हो जानदे है कई वरेटियां दे वेचों हरे बने रेंदे है ता ऐस तरीके दे नाल जड़ा चो ना सी विजया सी गा ओ नौ स्टेज दे वेच होंदा होया आखरते वड़नली त्यार हो जा दा है ते होन जड़ो मैं अगले वीडियो दे वेच पानी दी गल करांगा के पानी किस तरह रखना है ता ओ अपां इन्ना स्टेजस नू त्यान दे वेच रखांगी मौक तोर ते जिस टाइम ते चो ना वड़ना है गा वड़न तों जमीन दे साव दे नाल दास्तों पंद अगली फसल दे लईवी जड़ा है गा नमी बना की रखी जा सके बहुत देर पहले जड़ा है गा चो नेरे वेचो पानी नीस कोना अपनी जमीन दा साव देखके दास्तों पंदरा दिन पहले आसी खेद दे वेच जड़ा है गा पानी कट देना है तरवाद दोस्तों मेरब झाल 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 झाल